आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ फूड आइटम दिये गए हैं थ्री टाइप के X, Y and Z एंका किया गया test सबसे पहले iodine के solution से, then copper sulfate and caustic soda solution के साथ test किया गया, अब इसके लिए हमें पता होना अच्छे कि iodine का test किया जाता है starch के लिए, यानि अगर starch present होगा किसी में भी, तो क्या color आएगा, इसमें blue black color देखने को मिलता है, iodine के test से, तो starch के लिए test किया जाते है, starch के presence के लिए, whereas copper sulfate, caustic soda का, यहाँ पर proteins के लिए किया जाता है, test तो अगर proteins में violet color देखने को मिला, इस test के बाद, अगर में violet color देखने को मिला, इसका मतलब इसमें proteins present है, सबसे पहले हमने X material को लिया और जब उसका iodine test किया तो वो blue black हो गया, blue black का मतलब उसमें starch present है, मतलब यह X होगा carbohydrate, यह है कोई carbohydrate, type of carbohydrate next है कि हमने y को change, इसमें treat किया, iodine से तो कुछ नहीं हुआ, बट इदर violet color आगया, तो violet आगया, इसका मतलब क्या है, कि यह protein है, एक type of y जो है, वो एक type of protein है then Z, उसमें कोई change नहीं आया, दोनों में कुछ reaction नहीं हुआ, दोनों से करके ही, तो यह क्या होगा, एक carbohydrate होगा, एक protein तो तीसरा पक्ता fat होगा, इसमें fat present होगा, तब इसमें दोनों में से किसी में भी react नहीं किया अब यह बताना में incorrect statement कौन सी है, जो यहाँ पर statements लिखी है उनके लिए, first बोल रहा है कि why that is protein, protein जो होते हो, यूज करे जाते है hemoglobin की formation के लिए, जो oxygen को carry करते है, which is correct, हमारे blood में oxygen को carry करना होता है, oxygen को carry कौन करते है hemoglobin carry करते है, and यह किसका बनावा होता है proteins का बनावा होता है, then next बोल गया X, X का मतलब होता है, carbohydrate help करते है antibodies की formation में, antibodies का function क्या होता है disease से लड़ना, and यह हमारी body में बनाते है, proteins ना की carbohydrate, तो option 2 यहाँ पर incorrect हो गया, then same amount of Z यानि की fat provide करवाता है energy, more energy as compared to X, यानि अगर हम लोग carbohydrate ले, उतना ही carbohydrate ले, उतना ही amount of fat ले, तो fat हमें जादा energy provide करेगा, which is true fat जो होता है, इसके breakdown में बहुत time लगता है fat को जो break करना पड़ता है, तो बहुत जादा time लेता है जब की carbohydrate बहुत जल्दी break हो जाता है इसने कम energy देता है, जब की fat काफी जादा energy देता है इसने option 3 correct है, next बोले की Z that is fat, वो shock absorbed cushion के लिए use होता है हमारी body के अंदर तो वो भी एकदम correct है यह हमारी body के organs को बचाता है हमारी जो skin की under की layer होती है under skin में present होता है fat अब इसका right answer जाएग option 2, incorrect option classic situal से लेके meet IIT जही means और advance के level तक 10 million से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करें doubt net आप यह whatsapp कीजिए अपने doubts 84444 पर